भिंड जिले के अटेर तहसील के क्यारी पुरा शास्के मादमिक विद्याले में बच्चों को टीडी का टीका लगने के बाद उनकी हालत बिगड़ गई बच्चों का आनन फानन में विद्याले के लोगों ने सुरपुरा स्वासकेंदर में इलाज शिरू कराया जहां चार बच्चों की हालत बिगड़ने पर उन्हें भिंड जिला अस्पताल रेफर करना पड़ा बता दिंकी विद्याले में इन दिनों बच्चों को टीडी का टीका लग रहा है फिलाल बच्चों का इलाज जिला अस्पताल भिंड में जारी है वहीं CMO ने इस बारे में बताया कि बच्चे अब खत्रे से बाहर है बच्चों के परिवार वालों को भी यह जानकारी शाम को दी गई क्योंकि प्रभारी मंत्री का कारिक्रम था इसलिए मीडिया से भी इस जानकारी को छिपाया गया परिजन्नों ने इस मामले में गंभीर आरोप लगाए है मामला सामने आने के बाद CMHO भिंड ने बच्चों की हालत में सुधार बताया है और कहा है कि अब उनकी हालत खत्रे से बाहर है यह को बैक्षिन लगाए गई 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 लिए इसलिए में वहाँ पर दवा नहीं है इसलिए में आपके लेकर आज़े हो अच्छा बैक्सिन कब लगाई गई थी वैक्सिन कब लगाई गई थी दोफेर में आपको सुचने कह वहीं लगी अगर इतनी लेट क्यों में इस इस बाद लोगों को पताया है नहीं के बच्चे को हमारा एक केमपेंचर रहा है तो हर कुनवार को सबता है और उसमें टीडी वैक्सिन और लगाई जा रहा है बच्चों को देप्टेरिया और टेटेंट वाले तो उसमें कुछ चार बच्चियां हैं उनको तुला देखना कुई हैं उनको एडमेट किया गया है तो ली क्या हो सकता है खाली पेट हो या घबलार की वज़े से हो तो उसकी वज़े से ऐसी कंडीसन बनी इसलेक्टें सभी स्टेवल हैं सब्साइए तो टीडी का इंजर्टे में कोई साइड़ पेक्ट को यह रहता किया खोई साइड़ वागाई तो नॉर्माल है तो यह एंपी में लग रहे हैं अपनी जिले में अकरे लेने करें लेने किसले